Hello everyone, welcome back to the Bull Run Stocks. इस चैनल पे मैं उन्हीं stocks पे बात करता हूं जहां मेरी पर्सनल ट्रेड, इन्वेस्टमेंट या फिर कोई एसआईपी या breakout stocks नजर आते हैं। तो आज हम बात करने वाले कैम्स के ऊपर, जहां मेरा पर्सनल इन्वेस्टमेंट है बहुत समय से, पिछले एक साल से मैं इसको एक्यूमुलेट कर रहा हूं और उसकी हर इंफॉर्मेशन मैंने आपको वीडियो के थ्रू बार बार दी है। अगर आपने पिछले वीडियोज नहीं देखे तो आप देख सकते हैं, और नहीं देखे तो कोई बात नहीं, आज का वीडियो भी काफी सफिशिएंट होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कैम्स के चार्ट की। ध्यान रखिए इस वीडियो में हम फंडामेंटल्स नहीं देखेंगे, सिर्फ टेक्निकली बात करेंगे, क्योंकि फंडामेंटली ऑलरेडी बढ़िया है, मैं डायरेक्ट बता रहा हूं, ऑलरेडी बढ़िया कंपनी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बात करते हैं कैम्स का चार्ट आज की डेट में क्या बोलता है। आपको वीकली चार्ट अपनी स्क्रीन पर नजर आ रहा है। सबसे पहले हम देखेंगे वीकली चार्ट पे ट्रेंड कैसा है। तो हमें एक चीज पता चल रही है, वीकली चार्ट पे स्टॉक इस रेंज के अंदर जो है वो काफी लंबे टाइम से फंसा हुआ है, लगभग दो साल हो गए और दो ईयर से ये इस रेंज के अंदर जो है वो फंसा हुआ है। दो साल से इस रेंज में फंसा है, तो इस रेंज का अपर पॉइंट अब जो है वो क्रॉसने आया है, अपर प्राइस इस रेंज का अब काटने आ रहा है। तो हमें इसका ध्यान रखना होगा कि यार अपर प्राइस कटने वाला है तो स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी बन सकती है या नहीं बन सकती? बन सकती है। इन्वेस्टर्स हैं उनको क्या करना है, दो साल से पेशेंस उनका खराब हो गया होगा कि यार अब तो बेच के निकले तब हो, तो क्या बेच के निकलना चाहिए? सारी बात करेंगे। वीकली चार्ट क्या कह रहा है? वीकली चार्ट कह रहा है कि I am bullish. Weekly chart trend में है, अब ट्रेंड में वो बुलिश है, इस लेवल को काटते ही और ऊपर के लेवल और, और ऊपर के घर जो है वो इस स्टॉक के लिए खुल जाएंगे, हमें ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं मंथली चार्ट की। मंथली चार्ट देखते हैं क्या बोलता है। To the point clear cut बातें करने वाले हैं, घुमा फिरा के हमें बातें नहीं करनी और ना हमें आती है। मंथली चार्ट एक चीज मैं हर बार रिपीट करता हूं, छोटे टाइम में बड़ा चला तो बड़े टाइम में छोटा चला, छोटे टाइम में बड़ा चलेगा कोई दिक्कत नहीं है, तो बड़े टाइम में फिर छोटा चलेगा। तो देख लो अब तीन साल में क्या रिटर्न आ रहा है, तो उसी हिसाब से रिटर्न आएंगे। आप अगर पहले ये सोच लेंगे कि नहीं यार छोटे टाइम में स्टॉक बड़ा चल गया यहां पे ले लेता हूं, कुछ नहीं होने वाला है, वो नहीं चलेगा बाद में, वो आएगा नीचे। सौ में से नब्बे तो आएंगे, दस एक्सेप्शन हो सकते हैं। अब उस दस एक्सेप्शन के लिए आपको नब्बे स्टॉक का पोर्टफोलियो खराब करना है क्या? अगर हाँ तो मर्जी आपकी, अगर ना तो डिसिप्लिन से चलिए, सिंपल सी बात है। यहां पर देखो बुल और बेयर्स की कैसी खतरनाक लड़ाई हो रही है। अपने हाई से स्टॉक को तोड़ दिया यहां पे इक्यावन परसेंट, इक्यावन परसेंट हाई से तोड़ने के बाद ऐसा नहीं कि ऊपर ले जाए, कोई राहत दिखा दे, कोई रिलीफ मिल जाए, नहीं, लड़ाई करवा रहे हैं बुल्स और बियर्स की। किसके लिए? आपके और मेरे लिए। यहां पे देखिए, इसको मैं मिटाता हूं, ये गिरावट का डाटा मिटाया। अब इसको सिंपली प्लेन चार्ट के तौर पे देखिए, लगभग बीस बाईस कैंडल है दो साल की, लगभग बीस बाईस कैंडल। हुआ क्या है, रिटर्न क्या है, जीरो बट्टा शून्य, कोई रिटर्न नहीं है। वैसे इन्फिनिट होता है, ये नहीं होगा, तो कोई रिटर्न नहीं है यहाँ पे, इसको ध्यान रखिए। अब बात करते हैं मंथली चार्ट पे ट्रेंड क्या है। मंथली चार्ट पे ट्रेंड बुलिश है पिछले पांच महीने से। देखो, ये देखो यहाँ पे one two three four five six, पिछले मंथ के लो के नीचे नहीं आ रहा, यानी पिछले मंथ का लो काट ही नहीं रहा है स्टॉक। देखो ये तो ट्रेंड में बन गया ना एक ट्रेंड, इसी तरीके से ट्रेंड बनता है, तो ये तो बुलिश है, इसको नेगेटिव कह सकते हैं जी नहीं कह सकते, बुलिश कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं, डंके की चोट पे बुलिश कह सकते हैं। अगर नो ट्रेड जोन होता तो मैं डंके की चोट पे नो ट्रेड जोन भी बोलता, और ये डंके की चोट पे बुलिश है तो बुलिश है, इस बात को भी ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, डेली चार्ट देखते हैं क्या बोलता है। Let's have a look. Daily chart यहाँ पे क्या बोल रहा है, तो डेली चार्ट हमारे सामने लगा।
लगने के बाद डेली चार्ट भी कह रहा है कि ऐसे कैसे सब बुलिश है तो हम बियरिश कैसे हो जाएंगे। तो डेली चार्ट भी बुलिश है, ये बता रहा है कि मैं भी बुलिश हूं। देखो बेचारा डेली चार्ट कैसे चीख चीख के बोल रहा है कि मैं इस रेंज में जाता हूं फेंक दिया जाता हूं, इस रेंज में जाता हूं फेंक दिया जाता हूं, फिर गया फिर नीचे, फिर गया फिर नीचे, फिर बेचारे ने एक अटेम्प्ट किया और फिर नीचे फेंक दिया। तो अब क्या होगा, अब की बार भी क्या नीचे आ जाएगा एकदम बुरी तरह, देखना पड़ेगा, एनालाइज करते हैं अभी। अगर ये लेवल कटा, इतना तो पता चल गया ना कि ये लेवल कटा तो स्टॉक फटा, ये तो पता चल गया ना, सिंपल है, आपको कोई टेक्निकल नहीं आता होगा, बहुत अच्छी बात है। इतना तो समझो, डब्बे के अंदर स्टॉक है, डब्बे को तोड़ा तो भाई साहब ऊपर जाएगा, डब्बे की बाउंड्री को काट दिया तो और ऊपर के गेट खुलेंगे या नहीं खुलेंगे, हंड्रेड परसेंट खुलेंगे। तो वैसा कुछ होता हुआ हमें दिख रहा है। तो डेली भी बुलिश, प्लस ये हमारी मूविंग एवरेज की लाइन है दो सौ वाली, तो इसका भी देखो यहाँ पे ऊपर स्टॉक चल रहा है, तो ये भी अच्छा साइन है। खाली ये नहीं देखा जाता, वीकली मंथली सब देखना पड़ता है। तो सब कुछ बुलिश है तो फिर इसका रोल भी यहाँ पे हमें कंसिडर करना होगा। तो इतनी बातें होने के बाद वीकली चार्ट पे चलते हैं वापस, देखते हैं करना क्या है आज की डेट में। जिनके पास है उनको भी, नहीं है उनको भी, सारा डिस्कशन हम करने वाले हैं। तो अब हमारे सामने आ गया है यहाँ पे वीकली चार्ट। अब इसको ध्यान से हमने देख लिया कि हाँ भाई यहाँ पे सब कुछ बुलिश है। तो अब जिसके पास मानो ऊपर से पड़ा है, मैं अपना मान के चलता हूं कि मैंने यहाँ पे ऊपर गलत प्राइस पे बाय किया, स्टॉप लॉस भी नहीं रखा, तो अब गलत प्राइस पे सेल थोड़ी करूंगा। जब टेक्निकल एकदम बुलिश होने वाले हैं, ये टेक्निकल्स ये क्या होने वाले हैं, बुलिश हो गए हैं ऑलमोस्ट, यहाँ पे बुलिश हो चुके हैं। फंडामेंटल की बात करूं तो क्या है, फंडामेंटल ऑलरेडी ओके है, फंडामेंटल खराब है ही नहीं इस कंपनी की, तो मैं बेच के निकालूंगा क्या अब? अब बेचने का क्या फायदा जब दो साल की एक रेंज को तोड़ने को स्टॉक आ रहा है, तो बेच के क्या फायदा होगा, तो मैं तो नहीं बेचूंगा, सिंपल सी बात। अब कोई बोले फ्रेश इन्वेस्ट करने कर सकते हैं क्या, फ्रेश इन्वेस्ट वाले की बात करते हैं कि यहाँ पे यार फ्रेश इन्वेस्ट बनता है क्या? जी बिल्कुल बनता है। यहाँ पर अगर कोई फ्रेश भी लगाता है तो अभी साठ से सत्तर परसेंट क्वांटिटी का फ्रेश इन्वेस्टमेंट ऐसे चार्ट पे हो सकता है। रिमेनिंग को तीस चालीस परसेंट को रिजर्व रखना चाहिए, बिकॉज मार्केट का कोई भरोसा नहीं है, नीचे आए तो हमारे पास होना चाहिए। ट्रेडर को स्टॉप लॉस फॉलो करके चलना होता है। इन्वेस्टमेंट में जब आप एकदम नीचे ले रहे हो तो आपको एक्यूमुलेट करने के लिए कुछ तैयारी रखनी होगी कि मैं पूरा एक बार में ना लूं, नीचे आएगा तो लूंगा, फिर और जाएगा तो मैं सोचूंगा कि अब रखना है नहीं रखना, वरना मुझे एक्यूमुलेट करने पे फोकस करना है। तो ये वो वाला चार्ट है जिसे एक्यूमुलेट किया जा सकता है। साठ सत्तर टका यहाँ कोई फ्रेश इन्वेस्ट करके बैठता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, डिप मिले तो और, वरना राइड करना है। ये हुई इसकी बात। अब बात करते हैं यहाँ पे स्विंग ट्रेड वालों की कि सर कोई स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी दिख जाए तो मजा आ जाए। तो स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी है क्या? बिल्कुल है। किस लेवल के ऊपर है? वो इस लेवल के ऊपर है। ये कितना लेवल है? ये है छब्बीस सौ सत्तर अस्सी का। चलिए मैं इसको थोड़ा सा सेट कर देता हूं। ये लीजिए, ये लेवल लगा है छब्बीस सौ सत्तर से छब्बीस सौ अस्सी की रेंज। इसके ऊपर गया तो क्या होगा? स्विंग ट्रेड एक्टिव होगा। यहां पे क्या होगा? स्विंग ट्रेड एक्टिवेट हो जाएगा। तो उस ट्रेड में क्या फायदा हो सकता है? तो वो ट्रेड एक्टिव होने के बाद हम क्या कर सकते हैं? उस ट्रेड के एक्टिव होने के बाद आपको इंपॉर्टेंट लेवल करना है पच्चीस सौ का।
2500 का हमें क्या करना है, इंपॉर्टेंट लेवल जिसे सपोर्ट कहता है, कोई स्टॉप लॉस कहता है, ये लेवल डिस्कस करने अपने Financial Advisor के साथ, फिर कोई डिसीजन लेना। तो 2500, अब 2500 क्यों भाई? क्योंकि देखो यहाँ पर 2500 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल बना हुआ है, तो इसके नीचे आता है तो फिर दिक्कत होती है ना, तो इसके नीचे जाएगा तो हमें प्रॉब्लम है, तब तक हमें कोई दिक्कत है नहीं। देखो यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट रहा है तो 2500 को बना देंगे इंपॉर्टेंट लेवल। फिर ऊपर में, ऊपर में स्टॉक के लिए इमीडिएटली मैं आपको बता दूं 2810 रुपए, ये पहला रेजिस्टेंस यहां पे रहने वाला जो हमें अपने रडार पे यहां पे दिख रहा होगा। अच्छा सेकंड कौन सा रहेगा, 2960 रुपए का सेकंड रेजिस्टेंस रहेगा। चलो ये भी हमें दिख गया। और फिर थर्ड क्या रहेगा, देखो थर्ड काफी ऊपर है, कैसे है वो मैं आपको दिखाता हूं। थर्ड रेजिस्टेंस लगभग इस प्राइस के आसपास है, मैं इसको ऊपर लाता हूं यहां पर, लगभग यहां पर तीन हजार इकतीस सौ के आस, सॉरी, इकतीस सौ अस्सी, इकतीस सौ के आसपास है, जो तीन हजार अस्सी से इकतीस सौ है। मैं लिख देता हूं आपके सामने, आप चाहें तो इसे फॉलो करें, चाहे तो ना करें। तो ये तीन रेजिस्टेंस का यहाँ पे गेट खुल जाएगा। कब खुल जाएगा? छब्बीस सौ सत्तर अस्सी कटने पे खुल जाएगा, तब तक खुला है नहीं खुला है तो पच्चीस सौ उस टाइम पे हमारा क्या होगा, इंपॉर्टेंट लेवल होगा। इसके ऊपर निकलते ही 2500 इंपॉर्टेंट लेवल, यानी इसके नीचे नहीं आना चाहिए। फिर 2810 हमारा पहला रेजिस्टेंस, 2960 दूसरा, 3080 तीसरा। अब किसको कहां बुक करना है वो कौन बताएगा, या तो आप बताएंगे अपने रिस्क के हिसाब से या आपका Financial Advisor बताएगा। इसमें टाइम कितना लग सकता है? जी बिल्कुल 2 से 4 मंथ का समय लग सकता है। कोई ऐसा तो नहीं हमने आज लिया और कल आ जाएगा, आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन समय भी लग सकता है, उसको माइंड में रखना, वरना रोज परेशान हो जाएंगे। तो इसका हमें क्या करना है, सबसे पहले स्क्रीनशॉट लेना है कि ये लेवल इंपॉर्टेंट है। I hope मेरे बोलते बोलते आप वीडियो पॉज करके एक बार स्क्रीनशॉट तो ले ही लेंगे, रख लीजिए, फिर आपको पता चल जाएगा। ये 2 से 4 मंथ कब, ब्रेकआउट के बाद, ब्रेकआउट के बाद, बीओ के बाद मैं लिख देता हूं आफ्टर ब्रेकआउट, ये 2 से 4 मंथ लगने का संभावना है। तो स्विंग ट्रेड वालों के लिए अपॉर्चुनिटी है, इन्वेस्टमेंट वालों के लिए है, जिसके पास इन्वेस्टमेंट है उसके लिए बढ़िया है, जिसके पास नहीं है उसके लिए भी ले लिया जा सकता है, कोई खराब नहीं है, लेकिन पूरा एक बार में नहीं। तो स्विंग ट्रेड वालों के लिए प्लान अपना कर सकते हो, मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है। और बाकी इन्वेस्टमेंट वाले अगर चाहें तो इसको 200 ईएमए के साथ राइड कर सकते हैं, या और भी बहुत इसका ट्रेंड बुलिश है तो राइड कर सकते हैं। मेरी एक्सपेक्टेशन जो है वो आने वाले 2 साल के अंदर इस स्टॉक से काफी अच्छी है। मैं लगभग मान के चल रहा हूं कि स्टॉक यहां से 3200 और उसके बाद में लगभग ये जो स्टॉक है वो 3700 के आसपास का लेवल तो मुझे 2 साल में दिखाई ही देगा। तो अगर मेरे पास इस स्टॉक का एवरेज जो कॉस्ट है वो 2300 रुपए के आसपास का है, मैं आपको लिख देता हूं 2300 का मेरा एवरेज है, मैं आपको डिस्क्लोजर के तौर पे बताता हूं। तो मेरा एवरेज इसके आसपास का है, मेरी एक्सपेक्टेशंस ये है, तो मुझे बहुत अच्छा रिटर्न मिल जाएगा अगर ये 3700 या 3200 की रेंज में जाता है तो, तो मुझे बहुत अच्छा रिटर्न मिल जाएगा इन नेक्स्ट 2 ईयर्स की बात कर रहा हूं। बट ये बहुत जेन्युइन रिटर्न मैंने एक्सपेक्ट करे हैं, आने को इससे काफी अच्छे रिटर्न्स आ सकते हैं। और ऐसा नहीं मैं पूरा एक बार में बेचता हूं, ना तो एक बार में पूरा लेते हैं ना एक बार में पूरा बेचते हैं, टुकड़ों में लेना और टुकड़ों में भी मार्केट को देना, वही तरीके से काम होता है इन्वेस्टमेंट में। ट्रेडिंग होती तो हम अलग तरीके से डील करते हैं। तो ये हमारी इन्वेस्टमेंट है इसके अंदर, जिसका डिस्क्लोजर मैंने आपको दिया है। और स्टॉक अगर नीचे आता है तो भी मेरे पास उसकी प्लानिंग ऑलरेडी है। इंपॉर्टेंट रेंज स्टॉक के लिए देखो ये वाली होने वाली है जो मैंने ऑलरेडी लगा रखी है, बट आपको जो मैंने लेवल दिए वो भी माइंड में रख लेंगे तो भी एनफ है। I hope आपको सब कुछ समझ आया है। किसी टाइप का कोई डाउट हो कमेंट में बताइए कि हाँ इसमें डाउट है। प्लस आज के बाद अगर आपको कोई breakout stocks नजर आते हैं या कोई ऐसे stocks नजर आते हैं जिनमें अच्छी बाइंग आ रही है, तो वो भी इस चैनल पे आप कमेंट करके बताइए, मैं हो सकता है उस पर वीडियो लाऊं, क्योंकि मैं भी उन स्टॉक में ट्रेड ले सकता हूं। तो अगर आपके रडार पे कोई breakout stocks है या फिर ट्रेडिंग के लिए कुछ अच्छे स्टॉक नजर आ रहे हैं तो उनको भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, हो सकता है अगला वीडियो उसी पे हो जाए। और ऐसे एनालिसिस अगर आप सीखना चाहते हैं तो वेब एनालिसिस में आइए, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, रजिस्ट्रेशन के लिए, इंक्वायरी के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वेब एनालिसिस में आप मेरे साथ लाइव सीखते हैं डेढ़ से दो महीना कंटिन्यूसली, और उसके बाद आप हमारे ट्रेनिंग ग्रुप का लाइफ टाइम पार्ट बन के रहते हैं, ताकि मेरी अपडेट आपको मिलती रहे, नॉलेज, एक्सपीरियंस और गाइडेंस मेरा और मेरे बाकी ट्रेनिंग्स का आपको मिलता रहता है, एक दूसरे का साथ होता है वहां पे, और हमारा लर्न टुगेदर अर्न टुगेदर का मोटो जो है वो हम वहां पे पूरा करते हुए नजर आते हैं। तो आप भी जुड़ना चाहें तो वेब एनालिसिस में आ सकते हैं। एक ही मोटिव है सिखाना, हमारा टिप देने का कोई मोटिव नहीं रहता है। हाँ, जो मेरे ट्रेनीज हैं उनके साथ मैं अपनी पर्सनल बाय शेयर करता रहता हूं, या फिर वो सेक्टर बताता रहता हूं जिनके चार्ट अट्रैक्टिव है, या वो स्टॉक ही बता देता हूं कि इसका चार्ट अट्रैक्टिव है, देख लो, समझ लो ये लेवल इंपॉर्टेंट है, तो वो खाली मैं अपने ट्रेनीज के साथ करता हूं। साथ में अगर आप हमारे Whatsapp ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं जहां मेरी इंपॉर्टेंट अपडेट कुछ ना कुछ आती रहती है, और वहां पर मैं प्रीमियम चार्ट जो होते हैं जहां पे मोमेंटम बन रहा हो वो पोस्ट करता हूं, तो उसके लिए आपको ज़ेरोधा एंजल ऐप stocks में अकाउंट खुलाना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और इस नंबर पर डिटेल भेज देनी है नेम नंबर ईमेल के साथ में। और वेब एनालिसिस की जानकारी के लिए भी इसी नंबर पर आपको कॉन्टैक्ट करके रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, और इंक्वायरी के लिए भी आपको इसी नंबर पर कॉन्टैक्ट करना होगा। अगले वीडियो मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।